संग प्रमुक मोहन भागवत के बयान पर भढ़के असद्दू दिन ओवैसी संग प्रमुक के हिंदू राश्ट वाले बयान पर ओवैसी कब बड़ा हमला बीज़पी और रॉस्ट्रे संड सेवक संग के साथ असद्दू दिन ओवैसी की सियासी आदावत पुरानी है और वैसी संग पर हमला करने का कोई भी मौका हास से नहीं जौनी देते हैं इसी कड़ी में संग प्रमुक मोहन भागवत ने जैसे ही भारत को हिंदू राश्ट बताया और वैसी आग बबला होकर और उन्होंने भी जम कर पलटवार किया दरसल आर एसस सरसंग संग्चालक मोहन भागवत पर निशानस आते हुए ओवैसी ने कहा कि मोहन भागवत भारत को हिंदू राश्ट बता कर इतिहास को मिटा नहीं सकते हैं अपने एक ट्वीट में ओवैसी ने लिखा भागवथ भारत को हिंदू राश्ट बता कर यहां मेरी अधिहास मिटा नहीं सकते ये काम नहीं करेगा वो ये नहीं कह सकते कि हमारी संस्कृती आस था और पहचान हिंदों से जुड़ी हुए भारत ना कभी हिंदू राश्ट था ना है और ना ही कभी बनेगा इंशाल्ला उवेसे यही नहीं रूखे उन्होंने एक और प्रीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कोई फरक नहीं पड़ता कि भागवत हमें विदेशी मुसल्मानों से जोड़ने की कितनी कोशिश करते हैं लेकिन इससे मेरी भारतियता कम नहीं होगी हिंदू राश्ट हिंदू सर्वोचता यह हमारे लिए अस्विकारिये है इससे पहली संग प्रमुख मोहन भागवत ने कहा कि विश्व में सबसे सूखी मुसल्मान भारत में मिलएंगे क्यूकि हम हिंदू हैं, हिंदू राश्ट हैं भागवत ने किसी के प्रती कोई घंडा ना होने पर जोर देती हुए कहा कि संकाव देश्य भारत में परिवर्तन और उसे बहतर भविश्य की ओड़ ले जाने के वास्ते देश में पूरे समाज को संगठिन करना है ना कि केवल हिंदू समधाय को भारत की विविदता की प्रशंसा करते हुए उन्होंने कहा कि पूरा देश एक सुत्र में बंधा है भारत के लोग विविद संस्कृति भाशाओं भगालिक स्थानों के बावजूद खुद को एक मानते हैं उन्होंने कहा कि यहूदी मारे मारे फिरते हैं अकेले भारत है जहां उन्हें आश्रे मिला पार्सियों की पूजा और मूल धर्म केवर भारत में सुरक्षित है विश्व में सरवाधिक सुखी मुसलमान भारत में मिलेगा ये क्यों है क्योंकि हम हिंदू हैं संग प्रमुक ठपा हट जाए। साथ ही RSS और समाज एक समुख के तार पर कार कर लिए। चलिए सारा श्रे समाज को दे। लेकिन RSS प्रमुख की ये बात ना तो विपक्ष के गले उतर रही है और ना ही मुस्लिम समाज के कई नेताओं को पसंद आ रही है। अधने उस्वारो की डिपोर्ट